पालक मेथी Sweet corn की सब्ज़ी जब घर में बनाते हैं तो रेस्टोरेंट जैसी नहीं बनती है, उसका कलर चेंज हो जाता है और मेथी की वजह से उसमें कड़वाहट भी आ जाता है। तो इस सब्ज़ी को आज बनाएँगे कुछ टिप्स और ट्रिक के साथ, जिससे इसका कलर भी हरा रहेगा और मेथी डालने पर ये बिल्कुल भी कड़वा नहीं बनेगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं रेस्टोरेंट जैसी पालक मेथी Sweet corn की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी इस आसान ट्रिक के साथ। तो उसके लिए हमने लिया है 300 ग्राम पालक। पालक को हमने बहुत अच्छे से साफ करके जड़ निकाल कर एक बड़े बर्तन में रख लिया है। इसमें डालेंगे ढेर सारा पानी और इसे 2-3 बार धो लेंगे, जिससे पालक में जितने मिट्टी हो सब निकल जाए। एक पैन में हमने पानी बॉईल कर लिया है। अब इसमें पालक के पत्तों को डाल देंगे। इसे 2 मिनट हाई फ्लेम पर बॉईल कर लेंगे। इससे ज़्यादा इसे हमें नहीं बॉईल करना है, नहीं तो इन पत्तों का कलर चेंज हो जाएगा। तो 2 मिनट इसे हमने बॉईल कर लिया है। फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे तुरंत निकाल लेंगे ठंडे पानी में। तो हमने एक बड़े बाउल में लिया है फ्रिज में रखा हुआ ठंडा पानी। इसमें सारे पत्तों को डाल देंगे ताकि ये तुरंत ठंडे हो जाएं। ऐसा करने से पालक का कलर बिल्कुल हरा रहेगा। इसे डालेंगे ग्राइंडिंग जार में, साथ में डाल देंगे 2 चम्मच पालक का पानी और इसकी बना लेंगे प्यूरी। तो ध्यान रखें इसमें आप पानी बिल्कुल ज़्यादा ना डालें और बिल्कुल बारीक इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। तो पालक पीस कर तैयार है, इसे रखते हैं साइड में। इसको बनाने के लिए हमने लिया है 150 ग्राम मेथी का पत्ता। अब इसके पत्तों को इस तरह से निकाल लेंगे, जो इसका कड़ा वाला डंडी है इसे हटा देंगे। इसे हमें सब्जी में बिल्कुल नहीं यूज करना है। और इन पत्तों को डालेंगे बड़े बर्तन में और बहुत अच्छे से 2-3 बार धो लेंगे पानी डालकर। इसमें भी बहुत मिट्टी होती है, इसलिए इसे आप 2-3 बार ज़रूर धो लें। इसे डालेंगे चॉपर में और बिल्कुल बारीक इसे चॉप कर लेंगे। आप चाहें तो इसे बारीक चाकू से भी काट सकते हैं, पर इसमें ये पत्ते बहुत आसानी से बहुत बारीक कट जाते हैं और बहुत ही जल्दी। तो आप देख सकते हैं ये पत्ते कट कर बिल्कुल तैयार हैं। इन्हें रखते हैं साइड में। पैन में हमने पानी गर्म कर लिया है। इसमें डालेंगे 1 cup sweet corn. High flame पर इसे 2 मिनट बॉयल कर लेंगे। आप देखेंगे जब कॉर्न बॉयल हो जाएगा तो ये पानी से ऊपर आ जाएगा और साइज़ में भी ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा। तो कॉर्न हमारा बहुत अच्छे से बॉयल हो गया है। फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे एक छन्नी में। पैन में डालेंगे 1 चम्मच Desi ghee. अब इसमें डाल देंगे बॉयल किया हुआ कॉर्न और इसे थोड़ी देर भून लेंगे लो फ्लेम पर।
लगातार चलाते हुए इसे भूनेंगे। तो कॉर्न को हमने भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे कटा हुआ मेथी और फ्लेम को हाई कर लेंगे। साथ में इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और हाई फ्लेम पर इस मेथी के पत्ते को भूनेंगे। अगर आप इसे लो फ्लेम पर भूनेंगे तो ये अपना पानी छोड़ेगा और उस पानी में पकेगा तो मेथी कड़वा हो जाएगा। इसलिए इसे हाई फ्लेम पर भूनें तो मेथी अपना पानी नहीं छोड़ेगा और ये कड़वा भी नहीं होगा। तो मेथी को हमने हाई फ्लेम पर भून लिया है। इसी से सब्जी में कड़वाहट बिल्कुल नहीं आएगा अगर आप इस तरह से हाई फ्लेम पर मेथी को पकाएंगे। मेथी हमारा अच्छे से पक गया है। अब दूसरी कढ़ाई में हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच Desi ghee, एक बड़ा चम्मच Butter. अब इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा। फ्लेम को मीडियम हाई पर कर देंगे। इसमें डाल देंगे एक सूखी लाल मिर्च तोड़कर और इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे। तो हमारा जीरा और मिर्चा अच्छे से भुन गया है। अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, दो तीन हरी मिर्च बारीक काट कर डालेंगे। साथ में डाल देंगे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को मीडियम टू हाई पर रखेंगे। तो ये सारी चीज़ें हमारी बहुत अच्छे से भुन गई हैं। अब इसमें डाल देते हैं एक बड़ा प्याज जिसे हमने बारीक काटा है। इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और मिक्स करेंगे और इसे ढक देंगे। नमक डालने से प्याज बहुत जल्दी पक जाएगा। तो हमने इसे एक मिनट के लिए ढक दिया था। अब प्याज को लगातार चलाते हुए ब्राउन होने तक भून लेंगे। तो प्याज हमारा अच्छा भुन गया है। इसमें हमने एक चम्मच धनिया डाल दिया है। धनिया को मिक्स करेंगे और तुरंत इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ टमाटर। तो हमने दो टमाटर को बिल्कुल बारीक चॉपर में काट लिया है। आप चाहें तो चाकू से काट करके भी टमाटर डाल सकते हैं। अब इसे ढक देंगे थोड़ी देर ताकि टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो टमाटर हमारा बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। टमाटर से तेल भी अलग हो गया है। अब इसमें डाल देंगे पालक की प्यूरी जो हमने पीस करके रखा था। इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच चीनी। चीनी आप ज़रूर डालें, इसी से पालक का कलर बिल्कुल हरा रहेगा। अब इसे भून लेंगे थोड़ी देर। फ्लेम को मीडियम हाई पर रखेंगे। तो पालक को जब आप बहुत अच्छे से भून लेंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो पालक अच्छे से भून गया, इसमें हमने डाल दिया है दो बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इस पालक को ट्रांसफ़र कर लेंगे Sweet corn वाले पैन में। लो फ्लेम पर इसे चलाते हुए भून लेंगे थोड़ी देर। इसे में बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना है क्योंकि दोनों चीज़ें हमारी भुनी हुई हैं। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच Garam masala. साथ में डाल देंगे आधा कप दूध में हमने तीन बड़े चम्मच Malai मिला लिया था। दो बड़े चम्मच हरा धनिया बारीक काट कर डाल देंगे। नमक इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे क्योंकि हमने प्याज भूनते समय नमक डाला था और कॉर्न में भी नमक डाला था।
डालेंगे इसमें दो हरी मिर्च बीच से कट करके। अगर आपको लगे टेस्ट करने के बाद तो थोड़ा सा नमक डाल सकते हैं। तो ये सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार है। फ्लेम को बंद कर देते हैं। अगर आपके पास Sweet corn ना हो तब आप इसमें छोटे टुकड़ों में कटा हुआ आलू फ्राई करके डाल सकते हैं, पनीर छोटे टुकड़ों में काट कर डाल सकते हैं या सोया बड़ी को फ्राई करके डाल सकते हैं। किसी के साथ भी ये पालक मेथी बनाएंगे इस तरीके से तो टेस्टी बनेगी। इसके ऊपर गार्निश कर देंगे थोड़े से Sweet corn से और बारीक कटा हरा धनिया से। इसके ऊपर जाएगा थोड़ा सा Butter. Butter आप अपने पसंद से कम ज़्यादा डाल सकते हैं। सर्व करने से पहले आप Butter को इस सब्जी में मिक्स कर लें। लीजिए, सर्व करने के लिए तैयार है ये बहुत ही टेस्टी palak methi corn की सब्जी। रेसिपी पसंद आती है वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए, साथ में इसे शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।